नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV और मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी। PM Narendra Modi के पहले ब्रुनेई और फिर Singapore दौरे से चीन के लिए टेंशन बढ़ गई है। यूं तो प्रधानमंत्री के Singapore दौरे पर दोनों देशों के बीच कई ऐसे अहम समझौते हुए हैं जो दोनों देशों के बीच के रिश्तों को मजबूत करने, जिनमें स्किल डेवलपमेंट, डिजिटल तकनीक, सेमीकंडक्टर, एआई सहयोग शामिल है। लेकिन पीएम मोदी का इस दौरे पर यह कहना कि भारत की एक्ट ईस्ट नीति के लिए भी Singapore अहम देश है, जो कि चीन की नींदें उड़ा देने के लिए काफी है। भारत और Singapore की बढ़ती दोस्ती के कारण चीन बौखला गया है। क्या है पूरी कहानी, सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे हमारे खास शो बियॉन्ड बॉर्डर में। चलिए शुरू करते हैं।
Singapore और भारत ने बढ़ाई चीन की टेंशन, अब चौतरफा दुश्मन की होगी घेराबंदी। Singapore के साथ भारत ने की Strategic Partnership.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी दो दिवसीय यात्रा पर Singapore पहुंचे हुए हैं। भारत और Singapore ने गुरुवार को अपने संबंधों को व्यापक राजनीतिक साझेदारी के स्तर तक बढ़ाया है। दोनों देशों ने सेमीकंडक्टर उद्योग में सहयोग सहित चार सहमति पत्रों पर हस्ताक्षर किए हैं। इन दौरान Singapore की कंपनियों ने अगले कुछ वर्षों में लगभग 60 बिलियन अमेरिकी डॉलर यानी कि 5 लाख करोड़ रुपए से अधिक निवेश करने का संकल्प किया है। पीएम मोदी ने Singapore को विकासशील देशों के लिए एक मॉडल बताया और प्रधानमंत्री Lawrence Wong के साथ अपनी बातचीत के दौरान कहा कि भारत अपने खुद के कई Singapore बनाना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय ने एक्स पर एक पोस्ट में कहा,
प्रधानमंत्री मोदी और प्रधानमंत्री Lawrence Wong के बीच सार्थक बातचीत हुई। उन्होंने प्रौद्योगिकी, स्वास्थ्य सेवा, व्यापार, कौशल और अन्य प्रमुख क्षेत्रों में भारत Singapore साझेदारी को और बढ़ाने के तरीकों पर विचार विमर्श किया।
बाद में पीएम मोदी ने Singapore में बड़े एंटरप्रेन्योर और सीईओ के साथ एक बैठक की। पीएम मोदी ने Singapore के एंटरप्रेन्योर को विमानन, ऊर्जा और कौशल विकास जैसे क्षेत्रों में भारत में निवेश के अवसरों को देखने के लिए आमंत्रित किया। पीएम मोदी ने Singapore को भारत की एक्ट ईस्ट नीति का महत्वपूर्ण सूत्रधार बताया। उन्होंने कहा,
हमारी राजनीतिक साझेदारी एक दशक पूरा कर रही है। पिछले दस वर्षों में हमारा व्यापार दो गुने से भी अधिक हो गया है। आपसी निवेश लगभग तीन गुना बढ़कर डेढ़ सौ बिलियन अमेरिकी डॉलर को पार कर गया है।
Singapore और भारत की दोस्ती से कैसे बढ़ी चीन की टेंशन?
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Singapore के अपने समकक्ष लॉरेंस वोंग के साथ एक सार्थक बैठक की। इस दौरान दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय संबंधों को व्यापक रणनीति साझेदारी के स्तर तक पहुंचा दिया गया। पीएम मोदी के गत 10 वर्षों के कार्यकाल में भारत ने एशियाई से यूरोप तक कई नए रणनीतिक साझेदार बनाए हैं। ये चीन और पाकिस्तान जैसे दुश्मनों के लिए बड़ा झटका है। अब Singapore भी भारत का रणनीतिक साझेदार बन गया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने एक्स पर लिखा कि संबंधों में एक नया अध्याय व्यापक रणनीतिक साझेदारी पर पहुंचे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Singapore के प्रधानमंत्री लॉरेंस वोंग ने एक Singapore में एक सार्थक बैठक की। उन्होंने कहा, नेताओं ने संबंधों को व्यापक राजनीतिक साझेदारी तक बढ़ाने पर सहमति व्यक्त की है।
Act East Policy का कांग्रेस के शासनकाल से कनेक्शन।
दक्षिण चीन सागर में एक छोटा लेकिन रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण द्वीप है ब्रुनेई और भारत की एक्ट ईस्ट नीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। लुक ईस्ट पॉलिसी को पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव ने उन्नीस सौ बानवे में शुरू किया था, जिसका एक्सपेंशन Act East Policy के रूप में पीएम मोदी ने किया है। भारत ने Act East Policy की शुरुआत नवंबर 2014 में बारहवें आसियान भारत शिखर समिट के दौरान की थी। लुक ईस्ट पॉलिसी का जब शुरू की गई तब ये दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के साथ आर्थिक रूप से मजबूती पैदा करने पर फोकस्ड थी, जबकि एक Act East Policy का फोकस आर्थिक और सुरक्षा सहयोग पर है। दरअसल ये लुक ईस्ट नीति का ही विस्तार है, जिसमें इंडो पैसिफिक क्षेत्र के देशों के साथ संबंधों को गहरा, बेहतर और प्रोग्रेसिव रखने पर जोर दिया जाता है। लुक ईस्ट पॉलिसी का फोकस क्षेत्र केवल दक्षिण पूर्व एशिया तक था, जबकि Act East Policy का फोकस क्षेत्र दक्षिण पूर्व एशिया के साथ-साथ पूर्वी एशिया तक भी बढ़ा है। पिछले 10 सालों में आसियान देशों के साथ भारत का व्यापार पैंसठ बिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर 120 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। भारत ने रूस के फार ईस्ट में कई तरह के विकास कार्यों के लिए एक बिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट की घोषणा भी की थी।
नॉर्थ ईस्ट में चीन का आतंक नहीं हुआ कभी कम।
भारत की Act East Policy चीन के लिए कई तरह से चुनौतीपूर्ण है। चीन साउथ चाइना सी में अपना प्रभाव बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, जिससे क्षेत्रीय स्थिरता पर खतरा मंडरा रहा है। Act East Policy के तहत भारत चीन के बढ़ते प्रभाव का मुकाबला कर रहा है और इसमें Singapore से मजबूत संबंध अहम साबित होंगे। अरुणाचल प्रदेश को चीन दक्षिणी तिब्बत कहता रहता है। चीन का दावा है कि अरुणाचल प्रदेश पारंपरिक रूप से दक्षिणी तिब्बत का हिस्सा है। चीन ने अरुणाचल प्रदेश की कई जगहों के नाम बदले और वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है।
भारतीय नेताओं के अरुणाचल प्रदेश जाने पर भी वो आपत्ति जताता है। चीन ने 2009 में पीएम मनमोहन सिंह और 2014 में पीएम मोदी के दौरे पर आपत्ति जताई थी।
क्या है अरुणाचल प्रदेश सीमा विवाद?
अरुणाचल प्रदेश को नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी कहा जाता था और बाद में इसे अरुणाचल प्रदेश नाम मिला। ब्रिटिश राज्य वाले भारत में अंग्रेजों और तिब्बत के बीच संधि में अरुणाचल भारत में शामिल हुआ और मैकमोहन रेखा खींची गई। मगर चीन ने इस संधि को खारिज कर दिया और कहा कि तिब्बत भी तो उसी का हिस्सा है, इसीलिए संधि मान्य नहीं है। इसी तरह पांच महीने पहले चीन ने एक बार फिर से अरुणाचल प्रदेश को अपना हिस्सा बताया था। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता लिन जियान ने कहा कि उन्नीस सौ सतासी में भारत ने चीन जमीन पर अवैध तरह से अरुणाचल प्रदेश बसाया। हमने तब भी इसका विरोध किया था और आज भी हम अपने बयान पर कायम हैं। जियान ने कहा कि चीन और भारत की सीमा का कभी सीमांकन नहीं किया गया। ये पूर्वी सेक्टर, पश्चिमी सेक्टर और सिक्किम सेक्टर में बटी हुई है। पूर्वी सेक्टर में जोंगनान हमारा हिस्सा है, यानी कि अरुणाचल प्रदेश हमारा हिस्सा है। भारत के कब्जे से पहले चीन ने हमेशा प्रभावी ढंग से यहाँ पर शासन किया है। ये मूल तथ्य है जिससे इनकार नहीं किया जा सकता है। इसी के साथ एक महीने में ये चौथी बार था जब चीन ने अरुणाचल को अपना क्षेत्र बताया था। दरअसल 23 मार्च को विदेश मंत्री एस जयशंकर ने सिंगापुर में एक कार्यक्रम के दौरान कहा था कि चीन ने लगातार अरुणाचल पर अपना दावा किया है। ये दावे शुरू से ही बेतुके थे और आज भी बेतुके ही है। चीन सीमा समझौता को नहीं मानता है। इससे तो साफ नजर आता है कि चीन साफ तौर पर अपनी मनमानी करता है।
भारत और Singapore के बीच राजनयिक गठबंधन।
भारत और Singapore ने 15 अगस्त 1965 को राजनयिक संबंध स्थापित किए थे। उसी दिन Singapore को आजादी मिली थी। औपचारिक राजनयिक संबंधों से पहले भी भारत और Singapore के बीच भारतीय प्रवासियों के कारण महत्वपूर्ण आर्थिक और सांस्कृतिक संबंध थे। Singapore एक व्यापारिक केंद्र के रूप में स्थापित था। साल 1965 में जब Singapore को मलेशिया से आजादी मिली थी, तब भारत Singapore को एक संप्रभु राष्ट्र के रूप में मान्यता देने वाले पहले देशों में से एक था। उसके बाद से दोनों देशों के बीच औपचारिक राजनयिक संबंधों के लिए आधार तैयार हुआ। पिछले दशकों में व्यापार और निवेश के माध्यम से दोनों देशों के संबंध मजबूत हुए हैं। भारत और Singapore ने 2005 में एक व्यापक आर्थिक सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए, जिससे अधिक आर्थिक सहयोग और द्विपक्षीय व्यापार में वृद्धि हुई। दोनों देश रक्षा और रणनीतिक सहयोग में लगे हुए हैं, जो क्षेत्रीय सुरक्षा और स्थिरता में उनके साझा हितों को दर्शाता है। दोनों के बीच कई सांस्कृतिक और शैक्षिक आदान प्रदान हुए हैं। इसके अलावा Singapore भारतीय समुदाय के लिए एक महत्वपूर्ण घर है, जो द्विपक्षीय संबंधों को और मजबूत करता है।
भारत Singapore व्यापार संबंध।
Singapore आसियान में भारत का सबसे बड़ा व्यापार भागीदारी है। वो दुनिया भर में भारत का छठा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। भारत Singapore के साथ अपने कुल व्यापार का 3.2% हिस्सा साझा करता है। 2005 में दोनों देशों द्वारा CECA पर हस्ताक्षर करने के बाद उस साल 6.7 बिलियन डॉलर का व्यापार हुआ था, जो अब बढ़कर 2022 से 23 में 35.6 बिलियन डॉलर हो गया। साल 2023 से 2024 में Singapore से भारत का आयात 21.2 बिलियन डॉलर था। 2022 से 2023 फाइनेंशियल ईयर में ये आंकड़ा 23.6 बिलियन डॉलर का था। 2023 से 2024 में Singapore को भारत का कुल निर्यात 14.4 बिलियन डॉलर था। 2022 से 2023 में आंकड़ा 12 बिलियन डॉलर था, यानी 20.2% की वृद्धि हुई थी। Singapore 11.77 अरब डॉलर के साथ भारत का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का प्रमुख स्रोत है। भारत की Singapore में लगभग 9000 कंपनियां रजिस्टर्ड हैं, जिनमें 6 सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम और 9 बैंक शामिल हैं। भारतीय उद्योग परिसंघ और federation of India chambers of commerce and industry के भी कार्यालय Singapore में है। Singapore की 440 से अधिक कंपनियां भारत में पंजीकृत हैं, जिनमें डेवलपमेंट बैंक ऑफ Singapore और यूनाइटेड ओवरसीज बैंक भी शामिल है।
Singapore में भारतीयों की संख्या।
Singapore में 39 लाख की आबादी में भारतीय लगभग 9.1 फीसदी या लगभग 3.5 लाख हैं। Singapore में ज्यादातर भारतीय वित्त सेवाओं, आईटी, कंस्ट्रक्शन और शिपिंग कंपनियों में काम करते हैं। इनके अलावा काफी भारतीय स्टूडेंट भी पढ़ने के लिए Singapore जाते हैं। भारत के बाहर किसी भी एक शहर में Singapore में आईआईटी और आईआईएम के पूर्व छात्रों की संख्या सबसे अधिक है। Singapore में करीब 1 लाख भारतीय माइग्रेंट्स कामगार हैं। Singapore अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन और वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन 2023 में जी ट्वेंटी दिल्ली शिखर सम्मेलन के दौरान में शामिल हो गया था। Singapore 2021-2024 की अवधि के लिए भारत के लिए आसियान देशों का समन्वयक था, जिसके दौरान भारत आसियान संबंधों को व्यापक रणनीतिक साझेदारी में उन्नत किया गया था। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV.